हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू माई चैनल फ्रेंड्स प्रेगनेंसी के दोरान हर गर्भ वती महिला में ये देखने को मिलता है कि उनको बहुत ज़दा उत्सुकता होती है जानने की कि उनके गर्भ में लड़का पल रहा है या फिर एक लड़की पल रही है और शुरुआत से ल ज़रूर लगाया जा सकता है कि उनके गर्भ में लड़का है या फिर एक लड़की है तो चलिए जानते हैं कौन कौन से सिम्टम्स हैं जो बेबी बॉय होने के माने जाते हैं उससे पहले कहना चाहूंगी कि चैनल पर पहली बार आया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर क अच्छन माने जाते हैं लेकिन अगर आपको स्पोर्टिंग होती है तो यह खत्रे की निशानी भी हो सकती है अगर आपको लगता है कि आपको ज्यादा स्पोर्टिंग हो रही है तो यह खत्रे की निशानी है ऐसे में आपको डॉक्टर से संपर्क जरूर करना चाहिए लेक तो यह लड़का होने के लक्षण माने जाते हैं। तो इससे भी आइडिया लगाया जा सकता है कि उनके गर्ब में एक लड़का पढ़ रहा है क्योंकि माना जाता है कि बेबी बॉय होने के टाइम पर महिला के कुछ पार्ट साथ से होते हैं जो काले पढ़ने लग जाते हैं तो ये लड़का होने के साइन माने जाते हैं नेक्स्ट सिम्टम बहुत ही खास माना जाता है, फ्रेंड्स माना ऐसा जाता है कि जिन महिलाओं को सुबा के टाइम पर बहुत ज़ता उल्टियां होती है और जी मी चिलाता है तो ऐसे में माना जाता है कि उनके गर्ब में एक लड़का पर रहा है, प्रेगनेंसी के दौरान जिन महिलाओं को कम उल्टियां होती है, कम जी मी चिलाता है या फिर बिल्कुल भी उल्टियां नहीं होती है तो इससे अनुमाल लगा जा सकता है कि उनके गर्ब में एक लड़का पर रहा है अगले सिम्टम के बारे में बात करें तो प्रेगनेंसी के दौरान अगर गर्ब प्रेज महसूस होती है तो इससे आप अनुमाल लगा सकते है कि आपके गर्ब में एक बेबी बॉइ पड़ रहा है तो फ्रेंड्स ये सारे सिम्टम से अगर आप में नजर आ जाए तो इससे आप समझ ले कि आपके गर्ब में एक लड़का पर रहा है लेकिन इनका कोई परसेंट से और नहीं मान सकते हैं फ्रेंड्स वीडियो पसंद आते वीडियो को लाइक शेयर करें चैनल को सब्सक्राइब करें मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाई